हेलो दोस्तों, कैसे हो? सब बढ़िया। तो यार देखिए, इस वीडियो के अंदर मैंने मतलब impossible को पॉसिबल करके दिखा दिया भाई। और वजन आप देख लीजिए 128 टन है कार्गो का। और भाई ये लोकेशन है ना, ये है लेक से, लेक से और आप कहीं पर मतलब जाते हो ना 128 टन लेके, तो ये आप मतलब पार नहीं कर सकते भाई, बहुत ही मतलब कि नामुमकिन है, ठीक है। तो यार तीन चार दिन से मतलब मैं वीडियो इसीलिए नहीं डाल रहा था क्योंकि मैं इसी के ऊपर लगा हुआ था। तो भाई मैंने इसको पॉसिबल कर दिया है भाई। ये देखिए मैंने लेक को पार कर लिया है, ये देखिए लेक पार कर लिया है 128 टन वजन लेके। और वजन आप देख लीजिए और लोकेशन देख लीजिए, लेक से और मुनिच जा रहा हूँ, ठीक है। ये वाले मतलब आप कैसा भी आप इंजन लगा लो, गियर बॉक्स लगा लो, लेकिन ये आप पार नहीं कर पाओगे किसी भी ट्रक के अंदर। तो मैंने एक ट्रिक का यूज किया है भाई, और मैं तीन चार दिन से भाई इसी के ऊपर लगा रहा था। मैंने सोचा यार इसको तो मतलब कैसे भी करके ना सॉल्यूशन निकालना है, तो भाई निकाल लिया है मैंने सॉल्यूशन। और सबसे पहले यहाँ पे जॉब लेते हैं। ये देखिए जॉब का जो वज़न है ना, यहाँ आप देख लीजिए 128 टन है, ठीक है। ये ट्रैकर्स ऑफ यूरोप थ्री में अब तक का सबसे हाईएस्ट मतलब वेट वाला जॉब है। और इसको भाई लेक से और आप कहीं पर जाते हो ना तो ये मतलब ना नामुमकिन है, क्योंकि बीच में ही आपका जो ट्रक है ना वो रह जाता है भाई। ट्रक के अंदर इतनी पावर ही नहीं है भाई इसको खींच सके, क्योंकि यार मतलब चढ़ाई बहुत ज़्यादा आ जाती है ना। तो यहाँ पे भाई मैंने एक ट्रिक का यूज़ किया, और वो ट्रिक क्या है वो भी आपको इसी वीडियो के अंदर बता दूंगा। तो वीडियो को आप पूरा देखना, ठीक है। अगर आप स्किप करके देखोगे तो भाई आपको समझ में नहीं आएगा। और भाई इस वीडियो के लिए भाई मेहनत बहुत ज़्यादा लगी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब अलग-अलग कुछ ट्राई करके मैं देख रहा था कि भाई कैसे मतलब पॉसिबल हो। इस कारण यार माइनस भी काफ़ी ज़्यादा लग गया, मतलब काफ़ी बार मतलब क्या हुआ कि मेरे को जॉब है ना वो कैंसिल भी करनी पड़ी, ठीक है। और इसके बाद फाइनली मैंने भाई इसका सॉल्यूशन ढूंढ लिया है। तो आप देखिए लाइक ज़रूर करना, ठीक है, लाइक किए बिना आप मत जाना, और सब्सक्राइब भी कर देना ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, ठीक है। तो भाई यहाँ पर मैंने देखा तो यहाँ पर मतलब गाड़ी के अंदर फ्यूल कम था, तो मैंने सोचा यार फ्यूल भरवा लेते हैं यहाँ पे, मतलब तेल भरवा लेते हैं। तो यहाँ पे पहले मैंने तेल भरवाया, क्योंकि यार जब मतलब पावर मोड लगा देते हैं ना तो तेल मतलब ज़्यादा यूज होता है इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं तेल भरवाने लग गया सबसे पहले। और भाई इसके बाद यहाँ से मैंने गाड़ी स्टार्ट की, और फिर इसके बाद मतलब देखिए बीच में तो थोड़ी थोड़ी यहाँ पे जो चढ़ाई है ना वो आती है, आगे जाके बहुत ज़्यादा आती है। तो मैंने यहाँ पीछे देखा कि भाई ट्रक मतलब जो ट्रॉली भिड़ ना जाए, तो भाई इसी के साथ ही फिर मैंने भाई यहाँ पे ये देखिए यहाँ से मैं आगे निकल गया। फिर भाई मेरे को याद आया कि यार आपका मतलब समय है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो मैंने ट्रक की जो स्पीड है ना वो बढ़ा दी भाई। वीडियो के अंदर बढ़ाई है भाई, वैसे रियल में नहीं बढ़ती है, ठीक है, ऐसा आपको ना लगे कि भाई कुछ यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ पे तो मैंने देखिए यहाँ पे भी ट्रक बोल रहा था कि भाई मैं नहीं जाऊँगा। मैंने बोला भाई जा भाई, थोड़ी सी तो ऊंचाई है यहाँ पे, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पे तो बात मान गया भाई ये, आगे जाके भाई ये भी मतलब कि रूस जाता है।
ये भाई इसके बाद मैंने यहाँ से फिर से इसकी स्पीड है ना वो थोड़ी सी बढ़ा दी, ताकि यार मतलब आपका भी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और आपको इसको मतलब कि इस ट्रिक के बारे में भी पता चल जाए। तो भाई ये ट्रिक देखिए काफ़ी मेहनत से मतलब कि मैंने इसको ढूंढा है, तो काफ़ी मेहनत लगी है, ठीक है। यहाँ पे मैं पहुँच गया था, यहाँ पे भाई ट्रक ने जवाब दे दिया कि मैं यहाँ से आगे नहीं जाऊँगा भाई। यहाँ पे देखिए भाई मतलब ये एकदम चढ़ाई ज़्यादा है ना, तो यहाँ पे ट्रक रह ही जाता है भाई। तो मैंने फिर से कोशिश किया, लेकिन यार ट्रक मान नहीं रहा था, ये बैक आ रहा था भाई, ये देखो बैक आ रहा था ये। बोला नहीं जाऊँगा मैं, नहीं जाऊँगा। बोला भाई एक बार तो चले जा यार, थोड़ा सा ही तो है। बोला भाई नहीं जाऊँगा। तो कोई बात नहीं भाई, मैंने फिर यहाँ पे डिफलॉक का यूज किया कि भाई हो सकता है इसके बाद ये चला जाए। तो भाई ये तो कहाँ जाने वाला था, ये तो यहाँ पे मतलब सांप की तरह लहरा रहा था, ऐसे फन उठा रहा था। मैंने बोला भाई इसका काबू नहीं चलेगा। फिर मैंने क्या किया भाई, यहाँ पे मतलब फिर से कोशिश कर रहा था कि यार चला जाए चला जाए, नहीं जा रहा था, ये तो सांप की तरह मतलब फन हिला रहा था ऐसे। तो फिर मैंने भाई यहाँ पे इसको सबसे पहले पार्किंग ब्रेक में लगाया, पार्किंग ब्रेक की यूज किया ताकि जो ट्रक है ना मतलब पीछे की तरफ फिसले ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए भाई नहीं जा रहा था, इसके बाद मैंने यहाँ पे पार्किंग ब्रेक का यूज किया। और भाई इसके बाद मैंने एक ट्रिक का यूज किया। ट्रिक क्या, सबसे पहले ट्रॉली को हटा दिया मैंने यहाँ से, डिटैच ट्रक के ऊपर, ट्रेलर के ऊपर क्लिक किया तो जो मतलब ट्रेलर है ना पीछे वाला वो भाई यहाँ पे हट गया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया भाई, ट्रक को थोड़ा सा आगे ले जा रहा था, ये ताऊ जी खड़े थे सामने, तो भाई थोड़ा सा पीछे लेके फिर से मतलब आगे की तरफ जा रहा था। तो भाई यहाँ पे मैं ट्रिक का यूज़ कर रहा था और ये देखिए जैसे मैं थोड़ा सा पीछे लेता हूँ ये ताऊ जी फिर से नहीं आगे आ जाते हैं, मतलब सब्र नाम की कोई चीज़ ही नहीं है भाई। फिर मैं थोड़ा सा साइड में लेके चला जाता हूँ, ठीक है। वैसे मतलब थोड़ा झगड़ा होता उससे पहले मैं निकल गया, ये ट्रक वाला भी गुस्से वाले लग रहा था मेरे को, ठीक है भाई। इसके बाद मैं भाई थोड़ा सा यहाँ पे आगे आ गया ट्रक को लेके, ठीक है। और यहाँ पे मैंने किया ट्रिक यूज, और वो क्या किया था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ट्रक को थोड़ा मतलब इस प्रकार मेरे को लगाना था ताकि जो ट्रॉली है ना यहाँ पे अगर मैं ट्रॉली को बुलवाना था मेरे को, ठीक है, वो कैसे बुलवानी है वो मैं आपको सामने मतलब आपके सामने ही दिखा देता हूँ। तो मैं कुछ इस प्रकार लगा रहा था ताकि जो ट्रॉली है ना वो इस जो खंबे लगी हुई है ना छोटी छोटी यहाँ पे ना भिड़े। और यहाँ पे मैंने ये देखिए क्रेन का यूज किया और पे के ऊपर क्लिक किया तो भाई ये ट्रॉली तो आगे आ गई। देखिए मंदिर था ना वो पीछे, वहाँ से तो यहाँ आगे आ गई, लेकिन यहाँ थोड़ी सी दिक्कत हो गई यार, ये अटक गई ट्रॉली, मतलब ट्रक को थोड़ा इस साइड में लगा दिया मैंने, थोड़ा सा दूसरी साइड लगाना था। फिर से यूज किया तो भाई ये ट्रॉली है ना देखिए जहाँ चढ़ नहीं रही थी वहाँ से तो भाई आगे आ गई। तो यहाँ से तो भाई मैंने फिर से इंजन स्टार्ट करके और ट्रक को चलाया तो यहाँ से तो भाई ट्रक चलना मतलब स्टार्ट हो गया था। यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो मैंने सोचा चलो यार बन गया काम, ठीक है। और आगे मतलब थोड़ी सी दूर मैं जाता हूँ तो आगे फिर से वही मतलब कि एक और चढ़ाई आ जाती है। और यहाँ पे इस बार मेरे को ध्यान था भाई मतलब कि इस वाली चीज़ का ध्यान रखना है कि ट्रॉली कहीं पर फंस ना जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ काफ़ी कोशिश किया लेकिन ट्रेलर फिर मतलब ट्रक फिर से रह गया। तो ये तो भाई यहाँ जाने को राज़ी नहीं था कि मैं तो यहाँ से नहीं जाऊँगा। तो भाई फिर से वही ट्रिक यूज किया, लेकिन इस बार भाई थोड़ा सा मतलब कि अलग तरीके से किया, ठीक है। मतलब यहाँ से कुछ इस प्रकार, मतलब ऐसी जगह पे थोड़ा सा लेके गया आगे, ताकि जो ट्रॉली यहाँ पे मंगवाऊँ ना तो वो मतलब कि यहाँ पे कुछ दिक्कत ना हो उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे यूज़ किया बिल्कुल आराम से आ गई ना ट्रॉली यहाँ पे देखिए। फिर भाई मैं यहाँ से देखिए आपको एक यूज़फुल जानकारी और दूंगा, तो वीडियो को आप कंप्लीट देखना, ठीक है। और भाई यहाँ से फिर मैंने स्टार्ट किया और यहाँ से देखिए ऐसे करते करते ना मैंने मतलब ये वाली कंप्लीट कर लिया, ठीक है। ये लेक लोकेशन देखिए कंप्लीट हो गई है। ये भाई नामुमकिन था, इसको मैंने यहाँ पे मुमकिन करके दिखाया। आप लोकेशन देख लीजिए भाई, लेक को मैंने पार कर लिया और मुनिच के लिए जा रहा था। और वेट आप देख लीजिए 128 टन है, ठीक है। ये मतलब ऐसा नहीं कि मैं यार कोई फेक वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो मैं रियल वीडियो आपको दिखा रहा हूँ। और उसी के साथ ही भाई आपके दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आई होगी कि यार मतलब कि वहाँ पे ट्रॉली हटा के काफ़ी दूर जाके फिर ट्रॉली को बुला लेते। मेरे को पहले ऐसा लग रहा था यार दूर जाके बुलाऊँ तो ट्रॉली हो सकता है ना आए। इसके बाद देखिए यहाँ पे काफ़ी दूर मैं आ गया और इसके बाद मैं ट्राई करके देख रहा था कि भाई फिर से एक बार ट्राई करके देखता हूँ, यहाँ पे काफ़ी दूर आ गया था। और यहाँ पे फिर से मतलब कि ट्रॉली को बुलाता हूँ कि दूर ट्रॉली आती है या फिर नहीं आती है, तो भाई दूर भी आ जाती है ट्रॉली, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अब आपको एक यूजफुल जानकारी दूंगा भाई, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल जानकारी है। और यूजफुल जानकारी ये है कि भाई आप मतलब ट्रॉली को हटाकर अगर दूर आ जाते हो, ठीक है, और इसके बाद अगर आप ये फ्री टो सर्विस का यूज़ करते हो ना, तो इसका यूज़ आप बिल्कुल भी मत करना भाई। फ्री वाले का चक्कर में आप मतलब जो सिटी में जहाँ से जॉब लिए थे ना वहाँ पर वापस चले जाओगे। ये देखिए कुछ इस प्रकार, ये देखिए मैं मतलब कि फ्री वाली 750 बचाने के चक्कर में भाई मैं यहाँ पे आ गया। फिर भी यहाँ पे देखिए भाई कुछ इस प्रकार, और आप लोकेशन देख लीजिए ट्रॉली कहाँ खड़ी है और मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है। तो ऐसे आपको बिल्कुल भी यूज कर, नहीं करना है। और ट्रक मॉडल, गियर बॉक्स और इंजन कौन सा यूज किया था वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ इसके अंदर। तो भाई जो ट्रक है ना, ट्रक का नाम था यहाँ पे देखिए स्ट्रीम आर टी, ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ट्रक है, ठीक है, सिक्स बाई सिक्स में आता है ये। और उसी के साथ ही भाई यहाँ पे जो इंजन यूज किया था ना, ये भाई मैंने यहाँ किया था 770 एच पी का इंजन इसके अंदर मैंने यूज किया था। और भाई जो गियर बॉक्स यूज किया था ना वो भी आप देख लीजिए, इसका जो टॉर्क है ना वो सैंतीस सौ एन एम है। और गियर बॉक्स है ना वो भाई आप यहाँ पे देख लीजिए, ये है लास्ट वाला जो गियर बॉक्स है ना ट्वेल्व प्लस टू स्पीड, और ये रेडिएटर भी इसके साथ में ही है, ठीक है। तो ऐसे करके ना भाई इसका जो मतलब चेचिस यूज किया ना सिक्स बाई सिक्स का यूज किया था। इसके अंदर क्या होता है, ट्रक के सारे जो टायर है ना उसके अंदर पावर होती है, ठीक है। तो इस चेचिस का आप यूज करना और ये वाला ट्रक आप यूज कर लें, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ट्रक है। मैंने दो तीन ट्रक यूज करके मतलब देखा था, जो कि मेरे को जिनके ऊपर ज़्यादा भरोसा था ना, तो इसके अंदर यही पास हुआ है भाई। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है वीडियो बनाने में। मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर, बाय।